ODI world cup 2023 का फाइनल हारने के बाद बहुत सारे ऐसे कयास लगाए जा रहे थे कि अब आखिर team india का Head Coach कौन होगा, क्योंकि वर्ल्ड कप खत्म होने के साथ ही साथ Rahul Dravid का कार्यकाल भी खत्म हो चुका था। लेकिन अब ऐसी खबर आ रही है, खबर क्या, बिल्कुल ये कंफर्म खबर हो चुकी है, क्योंकि bcci ने अपने ट्विटर हैंडल पे पोस्ट करके ये बात बताई है कि अब Rahul Dravid को team india का Head Coach बना दिया गया। मतलब एक बार फिर से Rahul Dravid ही team india के Head Coach की कमान संभालते हुए नजर आएंगे। आपको बता दें कि बहुत सारे सवाल उठ रहे थे Rahul Dravid पे, कप्तान rohit sharma पे, कि आखिर आप लोग गए वर्ल्ड कप के फाइनल में लेकिन फिर भी हार गए। लेकिन bcci ने एक बार फिर से Rahul Dravid पर ट्रस्ट दिखाया है, जहां खबरें ऐसी आ रही थी कि वीवीएस लक्ष्मण हो सकता है team india के अगले Head Coach होंगे, लेकिन वहीं अब bcci ने पूरी तरीके से विश्वास दिखाया है Rahul Dravid में और एक बार फिर से Rahul Dravid को team india का Head Coach बना दिया गया है। आपको बता दें कि 2021 में Rahul Dravid ने team india के Head Coach की कमान संभाली थी, जब रवि शास्त्री ने इस्तीफा दिया था। इस्तीफा भी नहीं, मतलब उनका कार्यकाल समाप्त हो गया था। उसके बाद से फिर Rahul Dravid को Head Coach बनाया गया था। जब से Rahul Dravid team India के Head Coach बने हैं तब से team india ने 3 आईसीसी टूर्नामेंट खेले हैं और उसमें एक में सेमीफाइनल में गई है और 2 फाइनल में जाकर हार गई है। आपको बता दें कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का सेमीफाइनल खेली थी team india, वहां पे इंग्लैंड ने हराया था team india को। उसके बाद डब्ल्यूटीसी यानी कि वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में गई थी, वहां पे australia ने भारत का दिल तोड़ा था। और अब 2023 में जो कि भारत में ही वर्ल्ड कप हो रहा था उसमें भी फाइनल खेली भारत, लेकिन वहां भी australia ने भारत को बुरी तरीके से हरा दिया। आपको बता दें कि सफर बहुत अच्छा रहा है Rahul Dravid के Head Coach जब से बने तब से team india का सफर बहुत अच्छा रहा है, लेकिन अंत मतलब अंजाम जो होता है वो इतना ज़्यादा अच्छा नहीं हो पाया। लेकिन एक बार फिर से bcci ने ट्रस्ट दिखाया Rahul Dravid के ऊपर। हो सकता है इस बार जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की ट्रॉफी जीतने का हम सपना देख रहे हैं, हो सकता है ये सपना इस बार साकार हो जाए और फाइनली इंडिया को आईसीसी की कोई एक ट्रॉफी तो नसीब हो। आपको कैसी लगी ये खबर कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें जरूर बताएं और साथ ही साथ toofan sports को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।